वेलकम बच्चों, वेलकम टू माई चैनल आज हम सीखेंगे एक और इजी पेंटिंग तो चलते हैं अपनी पेंटिंग की तरफ आज हम बनाएंगे हैंड पेंटिंग इसके लिए प्लेट में यलो कलर और हमारा हैंड कौन सा हैंड? डेफ्ट हैंड इसमें हम अच्छे से इस तरह से प्रेस करेंगे ठीक है? और जहां खाली हो उसको ब्रस से फिलप कर देंगे उसके बाद हम अपना थम्ब लेंगे उस पें यलो कलर लगाएंगे और प्रेस वन अगेंड प्रेस टू अगेंड प्रेस त्री अब हम क्या करेंगे? रेड कलर लेंगे वेरी गूट और अपने हैंड का क्राउन बनाएंगे ठीक है? इस तरह से वेरी गूट फेरी नाइस उसके बाद क्या करना हमें? हम फिर से रेड कलर लेंगे और अपने हैंड की बीक बनाएंगे बहुत सुन्दर सी V-shape Very good अब हम अपने हैंड के Legs बनाएंगे उसी Red कलर से देखिए Straight Line और Three Lines थोड़ी लंबी-लंबी आगे की तरफ Very good दूसरा Leg बनाएंगे Straight Line फिर V-shape Three Line Very good Very nice इसके बाद हम अपने Chicks के पास चलेंगे जो यह हमने Thumb Impression लगा है नाईने हम Chicks बनाएंगे सबसे पहले हमें इसकी Beaks बनानी है इस तरह से V-shape Very easy Very nice देखिए Very good अब हम इन तीनों की Legs बनाएंगे चलिए फटाफट बना लेते Straight Line Two Line Straight Line या Three Line Very good Next Straight Line Small Small Three Line Straight Line Small Small Three Line Straight Small Small Three Line Straight Small Small Three Line Very good Very nice अब हम Black Color लेंगे और अपने Hen और Chicks की Eyes बनाएंगे ठीक है देखिए बिलकुल ऐसे Round Shape अब हम चलते हैं चिक्स की आईप और स्मॉल से डॉट्स वेरी नाइस वेरी गूट अब हमें क्या करना है अब हम ब्रश में ग्रीन कलर लेंगे लाइट ग्रीन कलर लेंगे और नीचे ग्रास बनाएंगे ठीक है ऐसे बनाएंगे कि सारे चिक्स और हैं उसके ऊपर दिखाई देएं देखिए इस तरह से चिक्स के लेक्स के नीचे सर्किल बनाते हुए राउंड राउंड हम बना लेंगे पहले हम आउटर लाइन बनाएंगे फिर हम नीचे से अच्छे से फिल अप करेंगे देखिए इस तरह से हमें अच्छे से कलर को पूरा फिल अप करते हैं ठीक है उसके बाद हम डार ग्रीन कलर लेंगे और स्ट्रोक्स लगाके ग्रास बनाएंगे देखिए हमारी ब्यूटिफूल पेइंटिंग बन कर रेडी है एट लास बार बार केड्स तुम मिलते हैं अगले वीडियो में